Hello students, चलिए स्टार्ट करते हैं miscellaneous exercise of differential equation का क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं क्या है। Show that the general solution of differential equation dy by dx plus y square plus y plus one upon में x square plus x plus one equal to zero is given by this and a is a parameter. यहाँ पे क्या कह रखा है कि जो ये डिफरेंशियल इक्वेशन दे रखी है ना, इसका जनरल सॉल्यूशन ये है, आपको प्रूव करके दिखाना है। तो मतलब क्या है, हमें इससे कोई मतलब नहीं है, हमें इस डिफरेंशियल इक्वेशन का जनरल सॉल्यूशन फाइंड आउट करना है, ये अपने आप ही यही आ जाएगा। तो देखो कैसे करेंगे। इक्वेशन क्या है, dy by d x plus में y square plus y plus one upon में x square plus x plus one equal to zero, ये दे रखी है। इसको क्या करना है, हमें y वाली टर्म को अलग और x वाली टर्म को अलग कर लेना है। तो कैसे करेंगे, यहां पे dy by d x equal to minus का y square plus y plus one upon में x square plus x plus one, ये हो गया। X वाली टर्म को अलग कर लो, y वाली टर्म को अलग। तो यहां पे क्या हो गया, dy by y square plus y plus one इसका integration is equal to minus integration d x by d x ऊपर चला जाएगा, x square plus x plus one. अब ये देखो नीचे क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, तो completing the square method use करेंगे। बहुत सारे क्वेश्चंस कर रखे हैं कंप्लीटिंग the square के। क्या करना होता है, y वाली टर्म का जो भी कोफिशिएंट है या x वाली टर्म का जो भी कोफिशिएंट है उसका हाफ करेंगे, उसके स्क्वायर को ऐड सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारा कंप्लीटिंग the square बनता है। देखो कैसे, x square plus x plus one है, यहां पे x का कोफिशिएंट क्या है वन, इसका हाफ करेंगे one by two, one by two का स्क्वायर वन बाई फोर ऐड कर दिया और वन बाई फोर ही माइनस कर दिया। अब ये किसका फॉर्मूला बन जाएगा, वन बाई फोर को वन बाई टू का स्क्वायर लिख सकता हूं मैं। तो क्या बना मेरे पास यहां पे, ये ये बन गया मेरे पास x plus one by two का स्क्वायर और वन में से वन बाई फोर गया तो हमारा क्या हो गया थ्री बाई फोर, तो माइनस का थ्री बाई ओ, यहां पे क्या आ जाएगा प्लस का थ्री बाई फोर, और थ्री बाई फोर को क्या लिख सकता हूं three by two under root इसका स्क्वायर, ऐसे लिख सकता हूं या नहीं। इसको थ्री बाई फोर रख दो या फिर अंडर रूट थ्री बाई, पूरे में अंडर रूट ले रहे हो तो अंडर रूट थ्री बाई फोर का स्क्वायर। यहां पे भी दोनों साइड सेम यूज हो जाएगा हमारा, तो ये क्या बन जाएगा हमारा इंटीग्रेशन डी वाई बाई, ये बन गया y plus one by two का स्क्वायर और प्लस में अंडर रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर। कंप्लीट पे रूट लिखोगे तो थ्री बाई फोर लिखना है, फोर का रूट करेंगे तो टू हो जाएगा, तो अंडर रूट थ्री by two हो जाएगा बच्चों, इक्वल टू माइनस का साइन इंटीग्रेशन यहां पे भी क्या हो जाएगा d x by x plus one by two का स्क्वायर और प्लस में अंडर रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर।
क्लियर हो गई बात। अब आगे इसको सिंप्लीफाई करते हैं। यहाँ पे देखो ये क्या बन गया, सिंपल सा फॉर्मूला बन गया हमारा यहाँ पे one by a tan inverse x by a का। तो क्या बना यहाँ पे, क्या हो जाएगा, ये टू पर जाएगा, two by under root three tan inverse y plus one by two upon में under root three by two is equal to किसके आ गया, माइनस का साइन। ये क्या हो जाएगा हमारा टू बाई रूट थ्री और tan inverse x plus one by two upon में under root three by two और प्लस में क्या लिख देंगे यहां पे हम, ध्यान से देखो सी कांस्टेंट है, प्लस में सी लिखा जाएगा हमारा, तो यहां पे क्या आ जाएगा हमारा सी कांस्टेंट आ जाएगा। अब देखो टू बाई रूट थ्री से टू बाई रूट थ्री कट गया बच्चों, यहाँ पे माइनस का tan inverse x plus one by two root three by two है, इसको सिंप्लीफाई कर लो। हम देखेंगे यहाँ पे क्या बनेगा हमारा टेन इनवर्स, ऊपर एलसीएम कितना आ गया टू, तो ऊपर हो गया टू वाई प्लस वन और नीचे क्या है under root three by two, two से टू कट जाएगा, इधर क्या आ जाएगा माइनस का tan inverse two x plus one by two upon में under root three by two और प्लस में सी, यहां पे भी टू से टू कट गया, इस टर्म को इस तरफ ले आओ तो क्या बन गया मेरे पास टेन इनवर्स, ये प्लस का आएगा तो two x plus one by root three और यहां पे क्या था प्लस में tan inverse two y plus one by root three equal to किसके बच्चों, सी कांस्टेंट के। किसके आ जाएगा हमारा सी कांस्टेंट के आ जाएगा। अब देखो यहां पे दोनों साइड टेन इनवर्स फंक्शन है, तो हम सी कांस्टेंट को भी यहां पे क्या लिख लेंगे, हम टेन इनवर्स सी ले लेंगे। यहां से भी लेना चाहो तो यहां से भी स्टार्टिंग से ले सकते हो आप, tan inverse c. Tan inverse c का मतलब कांस्टेंट ही है, यहां पे भी क्या लिख लेंगे टेन इनवर्स सी और यहां पे भी लिख लेंगे टेन इनवर्स सी। क्यों लिखा, क्योंकि यहाँ पे tan inverse x plus y का फॉर्मूला बन रहा है, हमें टेन इनवर्स से टेन इनवर्स कैंसिल करना पड़ेगा तो हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो tan inverse x plus tan inverse y का फॉर्मूला लगा दो, क्या होगा tan inverse a plus b होता है मतलब two x plus one by root three और प्लस में क्या आ जाएगा two y plus one by root three upon में क्या आ जाएगा one minus two x plus one by root three multiply में two y plus one by root three is equal to किसके, टेन इनवर्स सी के। टेन इनवर्स से टेन इनवर्स कट गया, इसको सिंप्लीफाई करना है। नेक्स्ट पेज पे देखते हैं, इसको आगे सिंप्लीफाई करते हैं। ऊपर जो एलसीएम आएगा वो कितना आएगा अंडर रूट थ्री, ऊपर क्या आ गया टू एक्स प्लस वन और प्लस में two y plus one. Denominator को देखो ध्यान से, रूट थ्री की रूट थ्री से मल्टीप्लाई थ्री हो जाएगी, तो क्या आएगा यहां पे हमारे पास one minus two x plus one into two y plus one और अपॉन में क्या आ जाएगा यहाँ पे रूट थ्री रूट थ्री की मल्टीप्लाई थ्री हो जाएगी। इसको सिंप्लीफाई करना है अब हमें।
ये इक्वल टू किसके था हमारा, सी कांस्टेंट के। अब देखो बच्चों कैसे सिंप्लीफाई होगा। ऊपर क्या है हमारा two x plus two y और प्लस में टू अपॉन में रूट थ्री, नीचे क्या आ जाएगा हमारा थ्री एलसीएम, तो यहाँ पे क्या आ गया three minus two x plus one और टू वाई प्लस वन की मल्टीप्लाई करो तो क्या आया यहाँ पे टू एक्स की टू वाई से करेंगे तो क्या हो गया बच्चों four x y, two x की वन से की तो प्लस का टू एक्स, फिर प्लस में टू वाई प्लस वन, ठीक है, इज इक्वल टू सी के। इसको फर्दर सिंप्लीफाई करते हैं, ऊपर से टू कॉमन आ रहा है हमारा तो क्या आ गया x plus y plus one by root three upon में यहां पे क्या आ जाएगा, यहां पे थ्री माइनस वन हो जाएगा तो टू माइनस का फोर एक्स वाई माइनस का टू एक्स और माइनस का टू वाई होगा या नहीं, और अपॉन में क्या आएगा यहाँ पे थ्री आएगा। इसको फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आ गया मेरे पास two by root three into x plus y plus one. भाई थोड़ी कैलकुलेशन ध्यान से करनी है इन क्वेश्चंस की। यहां से कॉमन क्या आ रहा है हमारा टू कॉमन आ रहा है, तो टू कॉमन ले लेंगे तो क्या आ जाएगा यहाँ पे one minus two x y minus x minus y upon में थ्री, टू से टू कट गया हमारा, यहाँ पे रूट थ्री से इसको काटेंगे तो under root three is equal to किसके हो गया सी के। इसको इस तरफ लेके जाओ तो हमारे पास क्या आ जाएगा, इस पूरी टर्म को इस तरफ लेके जाएंगे तो ये क्या आ गया x plus y plus one is equal to ये one by root three into c into one minus two x y minus x minus y. अब ये सारी का टर्म क्या है हमारी कांस्टेंट है, तो हमारी इक्वेशन देख लो जो दे रखी है, ये क्या आ गया x plus y plus one is equal to c constant, और इसको थोड़ा आगे पीछे करके लिख रखा है one minus x minus y minus two x y. यही तो थी डिफरेंशियल इक्वेशन, हेंस प्रूव्ड। बस ये करना था, थोड़ी सी कैलकुलेशन डिफिकल्ट है, बस वो ध्यान से करनी है, बाकी कुछ भी नहीं है। क्वेश्चन में कोई भी प्रॉब्लम लगे आप मुझसे पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students for watching Nexa Classes video.